बड़वानी शहर का धोबड़िया तालाब बनेगा नर्मदा सरोवर। पर्यटन स्थल बनाने में करीब 10 करोड़ से अधिक की राशि होगी खर्च। सर्वे हुआ शुरू। बड़वानी शहर में भाजपा के द्वारा निरंतर विकास कार्य किया जा रहा है। उसी की तर्ज पर बड़वानी शहर में एक अच्छा पर्यटन स्थल विकसित करने की मंशा नगर परिषद के माध्यम से हम लोग कर रहे हैं। राज्यसभा सांसद सुमेर सिंह सोलंकी ने कहा कि प्रदेश की कैबिनेट मंत्री प्रेम सिंह पटेल जी, पटेल सांसद गजेंद्र पटेल और मेरी द्वारा हम सब मिलकर प्रयास कर रहे हैं कि शहर की धोबड़िया तालाब जो बड़वानी नगर से लगा हुआ है उसके अंदर अब नर्मदा जी की इंदिरा सागर की नहरों से पानी आता है। अब धोबड़िया तालाब का नाम भी नर्मदा सरोवर होना चाहिए। पहली बात। दूसरी बात ये कि इसके चारों तरफ 45 हेक्टेयर की भूमि में बहुत सारे टापू हैं। इन टापुओं को बगीचे के रूप में विकसित किया जाएगा और इन टापुओं के ऊपर जनजातीय संग्रहालय और संस्कृति को लेकर जो झलकियां हैं उन्हें प्रस्तुत करने के लिए टापुओं के ऊपर विकास किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को शानदार तरीके से विकसित करने के लिए अनुमानित करीब 10 करोड़ से ज़्यादा की राशि खर्च होगी। नगरपालिका के अधिकारियों को मैंने निर्देशित किया गया है, उनके द्वारा जो सर्वे का कार्य किया जा रहा है वो अंतिम दौर में चल रहा है।
शहीद के परिजनों ने शासन प्रशासन से गुहार लगाई है, इसको लेकर कहना है।
आ, मुझे भी आपके माध्यम से जानकारी मिली है और कल ही पंद्रह अगस्त पर शहीद के परिजनों ने एक समस्या को लेकर ये समस्या हम सबको अवगत कराई है। खास बात तो ये रही है कि शहीद के परिजन की बात करूँ या फिर पूरे देश के अंदर हमारे शहीदों की परिवारों की बात करूँ, हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी और मध्य प्रदेश के लोकप्रिय और जनप्रिय मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान, डबल इंजन की सरकार है, मतलब हमारी सरकार शहीद के परिवारजनों के साथ हमेशा खड़ी रही है। किसी भी घटना के समय हमारी सरकार उस परि, उस परिवार के साथ रही है और शहीद के परिजनों को अभी एक घटनाक्रम बड़वानी जिले का हुआ। राजाराम वास्कले हमारे एक थाना प्रभारी थे, नर्मदा जी में एक नदी थी वहाँ पर देवास के पास में, उस नदी में वो डूबने से उनका दुखद निधन हुआ। उसमें भी हमने शहीद का दर्जा दिया है हमारी सरकार ने और एक करोड़ रुपए परिवारजनों को सहयोग राशि उपलब्ध कराई है। इसी प्रकार शहीद संतोष चौहान की अगर बात करें, बघाड़ी राजपुर के पास है वहाँ पर, तो वहाँ पर शहीद संतोष का एक स्मारक भी बनाया गया है जिसमें सांसद निधि मैंने भी दी है और वो बहुत अच्छा स्मारक बना ज़रूर है, लेकिन उनके परिवारजनों ने ये कहा है कि हमको भवन या आवास उपलब्ध कराया जाए। तो मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि शहीद संतोष के परिवार को एक करोड़ रुपए भी मध्य प्रदेश सरकार ने उपलब्ध कराए हैं। मकान की बात जहाँ तक है, मैंने जिला प्रशासन को ये निर्देश दिए हैं कि प्रधानमंत्री आवास के तहत या किसी अन्य मद से शहीद संतोष चौहान के पिताजी को जल्द ही हम एक अच्छा मकान भी बनाकर हमारी सरकार देगी।
KhabarBharatvarsh के लिए बड़वानी से आदित्य शर्मा की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि खबर हमारी, फैसला जनतंत्र का।